बीजेपी के खिलाफ मोर्चे में जान भरने के लिए कमान अब पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने संभाली है। ममता बनर्जी बुधवार को दिल्ली में सोनिया गांधी, अरविंद केजरीवाल और बीजेपी के बागी नेताओं यशवंत सिन्हा, शत्रुघ्न सिन्हा और अरुण शौरी से अलग अलग मिलती रहीं। नेताओं से मिलने का उनका ये सिलसिला गुरुवार को भी जारी रहेगा। ममता का दावा है कि विपक्ष एक होकर बीजेपी को टक्कर देगा तो उसे हर हाल में हरा देगा। ममता बनर्जी ने तीसरे मोर्चे के गठबंधन के लिए फ़ॉर्मूला दिया है कि आपस में नहीं बीजेपी से लड़ो। ये है ममता बनर्जी का फ़ॉर्मूला। एक से 2014 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को इकतीस फ़ीसदी वोट मिले थे, वहीं विपक्ष को उनहत्तर फ़ीसदी वोट मिले थे। अगर ये सब एक हो जाए तो बीजेपी को हराना आसान होगा। दो डैश जिस राज्य में जो भी पार्टी ताकतवर है वे बीजेपी से सीधे दो दो हाथ करे। तीन डैश राज्यों में दूसरी पार्टियों को उस पार्टी की मदद करनी चाहिए जो ताकतवर पार्टी है, यानी हर सीट पर बीजेपी के उम्मीदवार के सामने विपक्ष का एक ही उम्मीदवार हो। चार डैश अगर विपक्ष एक हो जाता है तो फूलपुर और गोरखपुर में सपा बसपा के साथ आने से जैसे बीजेपी हारी वैसा ही सब जगह होगी। अगर ममता का नुस्खा विपक्ष के मर्ज की दवा है या नहीं, ये तो बाद में पता चलेगा, लेकिन इस फार्मूले से सबसे पहले कांग्रेस के पेट में ही दर्द होगा। राजनीतिक जानकार ममता के फार्मूले के खिलाफ कुछ तगड़ी दलीलें देते हैं। एक डैश अगर विपक्ष एकजुट हो भी जाता है तो नरेंद्र मोदी के खिलाफ कौन सा चेहरा उतारा जाएगा। दो डैश दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में नरेंद्र मोदी बनाम राहुल गांधी होंगे या कोई और। तीन डैश दोबारा जिंदा होने की कोशिश कर रही कांग्रेस पीएम मोदी के खिलाफ लड़ाई की बागडोर राहुल गांधी के अलावा किसी और को क्यों देगी। चार डैश खुद ममता को ही राहुल गांधी का नेतृत्व मंजूर नहीं है। पाँच डैश पश्चिम बंगाल की ही बात करें तो ममता के साथ लेफ्ट पार्टियां सीटों का बंटवारा कैसे करेंगी। छह डैश यूपी में सपा बसपा के तालमेल में कांग्रेस कहाँ जाएगी। सात डैश मोदी बनाम सबका फायदा उठाकर बीजेपी धुव्री।